Market ने दम तोड़ा है, it means की गिरावट काफ़ी खूब देखने को मिला है। मैं लगातार इन्वेस्टर के सामने आंकड़े रख रहा हूँ। देखो, इंडेक्स में अभी भी गिरावट का संकेत देखने को मिल रहा है। Sensex की बात करूँ तो देखो, अभी जो गिरावट है करीबन एक परसेंट का आंकड़ा है, zero point nine four percent का आंकड़ा है। पिछले पाँच दिन की बात करूँ तो करीबन दो परसेंट टूटा है। पिछले एक महीने की अगर मैं आंकड़े की बात करूँ तो करीबन छः से सात परसेंट का गिरावट है। अगर मैं हाई पॉइंट से अभी तक लार्ज कैप इंडेक्स का आंकड़ा देखूँ, स्पेशली Sensex का, तो करीबन ये आठ परसेंट इंडेक्स टूट चुका है। जी हाँ, और लगातार इस इंडेक्स में गिरावट देखने को मिल रहा है। अभी भी जो संकेत हैं वो दबाव में ही देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि देखो यहाँ पे देखो market ओपन हुआ, जी हाँ, ओपन होते होते धीरे धीरे ये दबाव में बनता हुआ देखने को मिला और करीबन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 500 पॉइंट गिर चुका है अपने हाई पॉइंट से। और अगर मैं पूरा आंकड़ा देखूं तो ये करीबन एक परसेंट के आसपास का दबाव देखने को मिल रहा है। अगर मैं निफ्टी फिफ्टी की बात करूं तो निफ्टी फिफ्टी में भी संकेत करीबन एक परसेंट का है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे आंकड़ा एक परसेंट के ऊपर देखने को मिल रहा है। और market अभी क्लोज नहीं हुआ है, करीबन आधे घंटे का market अभी भी बचा हुआ है और इसमें करीबन एक परसेंट के ऊपर का दबाव देखने को मिल रहा है। पिछले पाँच दिन में करीबन तीन परसेंट के ऊपर का गिरावट है निफ्टी फिफ्टी में। एक महीने का आंकड़ा देखूँ तो करीबन सात परसेंट के ऊपर का गिरावट है। अगर मैं हाई पॉइंट से देखूँ कितना टूट चुका है तो करीबन यहाँ भी आठ परसेंट का गिरावट निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिल रहा है। आगे मैं small cap और मिड कैप का भी आंकड़ा रखूंगा, वहां भी गिरावट काफी ज्यादा है। आज अगर देखें तो small cap में भी गिरावट काफी ज्यादा देखने को मिल रहा है। चलिए बीएसई मिड कैप का आंकड़ा सबसे पहले देखते हैं। बीएसई मिड कैप में आप यहाँ पे देख सकते हो करीबन 1.75% का दबाव देखने को मिल रहा है। ऐसा एक समय था, जी हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सबसे लो बना ग्यारह बजे के आसपास, यहाँ से market कुछ रिकवर किया है, करीबन 420 पॉइंट का रिकवर हुआ है, एक परसेंट का रिकवरी देखने को मिला है। नहीं तो मिड कैप में करीबन ग्यारह बजे के समय में ढाई परसेंट के ऊपर का गिरावट था। पिछले पाँच दिन का आंकड़ा देखूं तो पिछले पाँच दिन में पाँच परसेंट का गिरावट है। हर एक दिन आप नोट करो यहाँ पे एक परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। पिछले एक महीने में आठ परसेंट का गिरावट है। और अगर मैं हाई पॉइंट से देखूं कि कितना यहाँ पे टूट चुका है mid cap index, specially mid cap index, तो करीबन साढ़े आठ परसेंट का यहाँ पे दबाव देखने को मिल रहा है। ये बीएसई मिड कैप का आंकड़ा है। ठीक वैसे ही देखो मैं बीएसई small cap का आंकड़ा आपके सामने रख रहा हूं। अभी तक अगर आप नोटिस करोगे तो करीबन ढाई परसेंट के ऊपर का गिरावट है। एक ऐसा समय था ग्यारह बजे, जी हाँ, सबसे लो बना और करीबन तीन परसेंट का गिरावट था। यहाँ से जो रिकवरी हुआ है करीबन ढाई सौ पॉइंट का रिकवरी देखने को मिला है और अभी भी इस इंडेक्स में दबाव देखने को मिल रहा है। ये इंडेक्स भी लगातार गिर रहा है। पिछले पाँच दिन में सात परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। पिछले एक महीने में करीबन नौ परसेंट का गिरावट है। और अगर मैं हाई पॉइंट से अभी तक का देखूं तो हाई पॉइंट से अभी तक करीबन नौ परसेंट के ऊपर का गिरावट है। आप कह सकते हो कि ये दस परसेंट का आंकड़ा है।
और आने वाले समय में ये गिरावट और भी बढ़ सकता है। अगर देखा जाए तो पिछले एक साल में, जी हाँ, जो सबसे बड़ा गिरावट देखने को मिल रहा है, यहाँ पे गिरावट देखने को मिला था करीबन ऑलमोस्ट देख सकते हो नौ परसेंट के ऊपर का गिरावट है। ये फरवरी और मार्च का आंकड़ा है। जी हाँ 2024 में अगर यहाँ पे गिरावट देखें, जो जुलाई में गिरावट हुआ था, जी हाँ, अगर हाई पॉइंट से मैं यहाँ पे चेक करूँ तो यहाँ भी करीबन छः परसेंट का गिरावट देखने को मिला था। अगर मैं इस गिरावट की बात करूँ, जी हाँ, अपने हाई पॉइंट से अगर मैं यहाँ गिरावट की देखूँ तो करीबन आप देख सकते हो यहाँ भी छः परसेंट का गिरावट था। यहाँ पे जो गिरावट हुआ था फरवरी और मार्च में वो 10 परसेंट के आसपास था, जो कि अभी गिरावट देखने को मिल गया है और आगे और आंकड़े यहाँ पे दबाव में देखने को मिल सकते हैं। चलिए अब मैं आपके सामने यहाँ पे निफ्टी बैंक का आंकड़ा रखूंगा। यहाँ पे देख सकते हो जो गिरावट देखने को मिल रहा है वो 1.44 परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। और आंकड़े और अभी देखोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हुए हैं। जी हाँ, यहाँ पे 300 पॉइंट जंप लेता हुआ देखने को मिल रहा है, नहीं तो करीबन हज़ार पॉइंट का गिरावट आज निफ्टी बैंक में देखने को मिल रहा था। पाँच दिन का आंकड़ा देखूँ तो पाँच दिन में करीबन तीन परसेंट टूट चुका है। वहीं पे एक महीने का आंकड़ा देखूँ तो छः परसेंट के ऊपर का गिरावट है। और अगर मैं हाई पॉइंट से देखूँ तो निफ्टी बैंक में करीबन यहाँ पे सात परसेंट के ऊपर का गिरावट देखने को मिल चुका है। यहाँ भी और दबाव अभी बनता हुआ देखने को मिल सकता है। आंकड़े जो है अभी बहुत अच्छे नहीं है। जी हाँ, लगातार ऐसे इंडेक्स में दबाव बनता हुआ देखने को मिल रहा है। निफ्टी आईटी की बात करूं तो निफ्टी आईटी में गिरावट जो अदर इंडेक्स है उससे कम यहाँ पे नोट किया गया है, जैसे कि 0.56 परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। देखो अभी भी market क्लोज नहीं हुआ, करीबन आधे घंटे का market बचा हुआ है। और यहाँ भी अगर आप देखोगे तो दबाव है, जैसे कि अगर हाई पॉइंट से मैं देखूँ कि कितना गिर चुका है तो हाई पॉइंट से आज जो ये इंडेक्स है करीबन एक परसेंट का गिरावट दे चुका है। ये सिर्फ आज का आंकड़ा है, हालांकि अगर मैं पूरा आंकड़ा देखूं तो बहुत बड़ा गिरावट देखने को नहीं मिल रहा है। पिछले पाँच दिन की बात करूं तो यहाँ पे गिरावट एक परसेंट के आसपास है। पिछले एक महीने में गिरावट कुछ भी नहीं है। और अपने हाई से, जी हाँ, अपने हाई से अगर मैं इस इंडेक्स में देखूं तो गिरावट करीबन तीन साढ़े तीन परसेंट का देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत बड़ा गिरावट नहीं है। जैसे कि मैं अगर large cap index, mid cap index, small cap और वहीं पे निफ्टी बैंक का आंकड़ा देखूं, वहां पे गिरावट ज़्यादा है और यहाँ पे काफ़ी कम यहाँ पे नुकसान देखने को मिला है अपने हाई पॉइंट से। वैसे ही निफ्टी एफएमसीजी की बात करूं तो यहाँ पे जो मूवमेंट है वो पॉजिटिव मूवमेंट है, जैसे कि आप देख सकते हो 0.80 परसेंट का आज पॉजिटिव आंकड़ा देखने को मिल रहा है। हालांकि अगर देखोगे तो यहाँ भी अपने हाई पॉइंट से, जी हाँ, करीबन एक परसेंट market टूट चुका है, पाँच सौ छियासी पॉइंट का दबाव देखने को मिल चुका है। यहाँ भी दबाव बन रहा है। पिछले पाँच दिन में यहाँ पे जो गिरावट हुआ है वो करीबन देख सकते हो तीन परसेंट के ऊपर का गिरावट देखने को मिल रहा है। पिछले एक महीने में यहाँ पे दस परसेंट के ऊपर का गिरावट है। और अगर मैं हाई पॉइंट से देखूं कि हाई पॉइंट से कितना ये इंडेक्स टूट चुका है तो करीबन ग्यारह परसेंट के ऊपर का गिरावट है। अभी तक अगर देखा जाए तो एफएमसीजी इंडेक्स में यहाँ पे गिरावट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। देखो सात अक्टूबर के पहले अगर आप नोटिस करोगे तो इस इंडेक्स में गिरावट नहीं था, लेकिन जैसे जैसे अगर आप देखोगे उसके बाद जो है इसमें गिरता ही गया और गिरावट के बाद अगर नोटिस करोगे तो करीबन सात परसेंट सात अक्टूबर के बाद गिरा है। जबकि अदर इंडेक्स में अगर आप आंकड़ा चेक करोगे तो सात अक्टूबर के आसपास दबाव तो बना, फिर रिकवरी होता हुआ देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे कोई बहुत बड़ा गिरावट भी नहीं था सात अक्टूबर तक और वहाँ यहाँ रिकवरी भी नहीं हुआ, यहाँ दबाव और बनता ही गया और यहाँ पे करीबन हाई से ग्यारह परसेंट जी हाँ एफ में दबाव देखने को मिल चुका है। अगर मैं निफ्टी रियलिटी की बात करूँ तो देखो निफ्टी रियलिटी में आज के दिन करीबन 1.28 परसेंट का दबाव देखने को मिल रहा है। ये जो गिरावट है अगर देखोगे तो यहाँ पे एक लो बना है और लो से ये जो आज रिकवरी होता हुआ देखने को मिला करीबन 1.70 परसेंट का रिकवरी देखने को मिला। हालांकि अभी भी दबाव है। अगर मैं यहाँ से देखूं, जी हाँ, जब market ओपन हुआ और market ओपन होने के बाद यहाँ पे जो एक लो बनाया, यहाँ पे ढाई परसेंट का एक लो बना और फिर यहाँ से market रिकवर भी किया। हालांकि पिछले पाँच दिन में अगर देखें तो निफ्टी रियलिटी में करीबन सात परसेंट के ऊपर का दबाव है। पिछले एक महीने में करीबन चौदह परसेंट के ऊपर का दबाव देखने को मिल रहा है। और वैसे ही अगर मैं हाई पॉइंट से आंकड़े देखूं कि हाई पॉइंट से कितना गिर चुका है, जी हाँ, निफ्टी रियलिटी में करीबन चौदह परसेंट के ऊपर का या पंद्रह परसेंट के ऊपर का यहाँ पे दबाव देखने को मिल रहा है। तो अब तक जो सबसे ज़्यादा दबाव इंडेक्स में देखने को मिल रहा है वो निफ्टी रियलिटी में देखने को मिल रहा है। वैसे ही अगर मैं निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं तो निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर में करीबन आज दो परसेंट का गिरावट है, one point nine three percent का आंकड़ा है। पिछले पाँच दिन में ये जो इंडेक्स है करीबन पाँच परसेंट टूटा है। पिछले एक महीने का आंकड़ा देखें तो करीबन दस परसेंट का गिरावट है। और अगर मैं हाई पॉइंट से देखूँ तो करीबन यहाँ पे देख सकते हो दस परसेंट के ऊपर का गिरावट यहाँ भी देखने को मिल रहा है। ये इंडेक्स में भी करीबन दस परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। आज के दिन अगर market देखोगे तो यहाँ पे लगातार दबाव बनता ही जा रहा है और करीबन आप आंकड़े देख सकते हो यहाँ पे दबाव बना ही है। यहाँ पे एक लो पॉइंट बनता हुआ देखने को मिला और यहाँ से कुछ हल्का रिकवरी हुआ जो कि मामूली सा आठ पॉइंट नौ पॉइंट का रिकवरी देखने को मिला, जो कि यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं हुआ। कुल मिला के देखें तो निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर में भी दबाव है। आज के इवनिंग में मैं वीडियो लेके आऊँगा एग्जैक्टली कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा जी हाँ market का प्रेशर है, कहाँ पे और गिरावट पड़ सकता है। आज के इवनिंग में मैं ये वीडियो पे विश्लेषण रखूंगा।